व्यायाम करने वाला है व्यायाम हम जैसे फिट लोग यहां पर नहीं करते हैं यह जो डियाबिटीज के पेसेंट हों और सारे हों मोटे तगड़े लोग हों उन लोग के लिए यह है और हम लोग के लिए नहीं है हम लोग यहां पर करेंगे तो अभी जितना बना हुआ है वो स पासकार दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में आज हम लोग गोरपुर के सबसे फेमस जगह रामगर ताल के नाम से पहले जाना जाता था और आज अभी ये नौका विहार के नाम से फेमस हो गया है और पहले जैसे कि आप देख सकते हैं कि पहले पूरा टूर कराऊंगा पूरा शैर कराऊंगा अंदर जो जो चीज है जो बहुत बढ़ियां बढ़ियां जो भी चीज होगा मैं आपको वह सब दिखाऊंगा तो चलिए दिखाते हैं आपको यह जो ताल है यह बहुत लंबा ताल है और यह शुरू हुआ है गौतम पुद्धिनगर से मतलब वहां से थोड़ा सा आगे जाएंगे तो गौतम पुद्धिनगर से मतलब ढली जहां घूल दिखाऊंगा लेकिन किसी भी तरीके से अंदर जाओंगा और आप सबी और अंदर जाके इतना अच्छा चीजू और कि आपको दिखाऊंगा और घृध जयसा कि आप मैं आपको दिखाऊंगा अभी इशे के पीछे का महाह较 दो हुआ पर आपको दिखाऊंगा अका अब आपको दिखाऊंगा अब अच्छा हो, और सारी चीजह दो हाँ और इस जो गेत है वह गेट आप देख सकते हैं से यहां पर यह से बंड़ा हुआ इसे अभी कुरोना के वज़ा से पुलिस लोग यहां पर बैटे हुए और अंदर जाना प्रोहिबिटेड है अंदर नहीं जाने दिया जा रहा है लेकिन किसी भी तरीके से अभी इसका कुछ पोज निकलेगा भी मैं दिखाऊंगा अभी अंदर जाके वहां से किसी चाचा से पूछेंग वह बहुत बड़ा पार्क है और इसके बगल में एक वाटर पार्क है इसलिए उदर कुछ दिन का गैप मैंने ले लिया और गैप इसलिए लिया क्यूंकि मेरा एक्जाम चल रहा था तो उसका सेवन समेश्टर का मीड़ सेम का एक्जाम था वह एक्जाम पांच पेपर थे पांच पेपर में 16 तारिक से स्टार्ट हुआ था और 16 तारिक से स्टार्ट हुआ और 20 तारिक को खतम होने वाला था लेकिन 20 तारिक को कुछ मैटर हो जाने के कारण वह सीधा 20 तारिक का जो पेपर था वह 22 तारिक को होने के बाद मेरा सारा मतलब 5 पेपर सब खतम हो गया औ अभी मेजर प्रोजेक्ट का प्रेजेंटेशन देना है और वो है I think 25 को है 25 को 25 ओफ नॉवेंबर उसको देने के बाद फिर 28 नॉवेंबर को हम लोग का एक और पीपीटी देना है वो इस रिगार्डिंग है कि जो हम लोग इंटर्शिप करते हैं जो हम लोग ट्रेनिंग लेत है और वो रिपोर्ड में मेरा पीपीटी अलोंग विथ रिपोर्ट 28 को I think 28 को सब्मिट करना होगा और अभी जैसा कि मैंने आप सभी को बताया कि कोई खूपिया रास्ता मिलेगा तो उसको ट्राइब करेंगे अम लोग जरूर अंदर जाने के लिए और अंदर जाके आप को पूरा सीन जो होगा वो मैं दिखाऊंगा अब जैसा कि मैंने आप सभी से बोला है कि अंदर जाके मैं आप लोग को दिखा के ही मानूंगा उसको मैं दिखाऊंगा और इसलिए उधर हम लोग बढ़ चुके हैं अभी एक बैया थे उनसे हम लोग ने पूछा तो उन्हों कि यहां जब हम लोग आ रहे थे तो रास्ते में इतना लंबा ट्रैफिक मिल गया हम लोग को कि मान के चलिए आधा गंटा से 40 मिनिट हम लोग वहीं पर वेश्ट की हैं और इतना लंबा ट्रैफिक की मतलब पूछिए मत ड्राइविंग मैं कर रहा था और मेरा हाथ जो है न लग गया था कि यही है अंदर का जो फूफिया रास्ता चाचा जी बता रहे थे वह फूफिया रास्ता हम लोग को मिल गया और अंदर आ चुके हैं लोग अभी अंदर जाके बैट के सारा चीज दिखाऊ का मैं आधा लोग को मुझे लग रहा है कि अंदर खूद के जाना पड़ेगा कि उदर कोई रास्ता देख नहीं रहा है अभी सारे चीजों को किया जाएगा खूद के जाना पड़े या कैसे भी जाना पड़े सब किया जाएगा यहां पे कि ओ वाव फाइनली हम लोग उस जगह पहुंच गया जहां पर आम लोग आने का हम लोग का बहुत बड़ा तमन्ना था और अभी पूरा नीचे जाके आप लोग को दिखाऊंगा कितना अच्छा ताल है यह ताल ताल चोटा मोटा ताल नहीं है बहुत बड़ा ताल है और यहां पर बहुत संभाल के चलना पड़ रहा है ने तो अगर थोड़ा सा भी डिस बैलेंस हुआ ना तो सीधा अंदर और और अब यहां से मैं आपको दिखाऊंगा कितना बड़ा ताल है इसका वहां से देख सकते हैं वह जो इसका एंडिंग जो है वहां है कि इसका एंडिंग वहां पर है और देख सकते हैं कीनारा जो है बहुत दूर तक है यह इसको ताल बोलना बहुत गलत होगा क्योंकि यह मूर दैन로 है और स्टार्टिंग में मैं आ रा था वहाँ से जो हाइवे है हाइवे की किनारे क्योंकि मैं यहाँ पर पहली बार आया हूँ तो मुझे ऐसा लगा आसा फील हुआ कि यह ताल ही है ताल ही है या फिर नदी है चूखि इसका बहुत बड़ा है ताल, इसलिए अगर इसको ताल बोला जाए तो बहुत गलत होगा, वही चीज, मैं जब आ रहा था तो मुझे लगा कि ये ताल नहीं है, ये नदी है, लेकिन ये ताल ही है, इसका हिस्ट्री अगर मैं बोलू तो ये पहले रामगर ताल के नाम से फेमस था, अब यहां से, यहां से अंदर जाओंगा, और अंदर जाकर के मैं आपको, यहां का जो सारा चीज है वो मैं आपको दिखाऊंगा, देख सकते हैं कितना अच्छा टूरिस्ट प्लेस है, यहां पे बैटने लाएक बहुत अच्छा है, हम लोग तो यह सोच लिये थे, कि हम लोग को आने नहीं मिलेगा यहां पे अंदर, लेकिन किसी तरह से, आगे बड़े, भगवान का नाम लेके, और आने मिल गया, अब यहां से बहुत अच्छा दिखेगा, वो मैं आप लोग को दिखाऊंगा बहुत अच्छे से, मुझे लगा था कि यहां पे आने नहीं मिलेगा, लेकिन बगवान का नाम लेके, हम लोग एंटर किये, और आखिरकार हम लोग को अंदर, एंटरी मिल ही गई, तरीका गलत है अंदर आने गा, लेकिन ठीकी है, जैसा भी है, कि अच्च कर दो ही, प्यारे को बाहते हैं, जैसा अंने भी ही अंटरी मिलेगे हैं, जैसा भी हैं, अंजर को आखिता अंटर खोलोग कि अ . तो जैसा कि आप यह सब लोकेशन्स देख रहे हैं यहां पे हम लोग अभी बहुत सारा फोटो शूट करवाएं क्योंकि यह लोकेशन बहुत अच्छा है यह दिखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है मैं अपने इस्टाग्राम पे इसको डाल दूँगा सारे फोटो जो हैं यह बनाऊ गया यहां पे और यह सब देख सकते हैं पीछे सारा नजारा जो यहां का है बहुत अच्छा नजारा और इसी नजारे के लिए हम लोग तरस रहे थे चार पांच महिने से कि यहां पर आने मि में गेट पर जैसा सिच्वेशन था जैसा सीन था वहां का उसको देख के लग नहीं रहा था कि हम लोग अंदर आप आएंगे लेकिन आ गया अंदर भगवान का नाम लेके और अंदर आ गया और अंदर हम लोग सारे चीजों को मैं कवर करके दिखा रहा हूं यह पीछे का स क्या सारा चीज है भी तीक सकते अपनों अखिर का म खूपिया रास्ता हम लोग का बहुत काम आया कि यही है रामगाड्ट गाल और आजकल कि नौका विहार नौका विहार इंद और पिया नंज का अगर इसका meaning निकाला जाये तो नौका विहार, नौका means होता है नाव, अगर मैं गलत नहीं हूं तो, नौका means होता है नाव और विहार means भ्रहमण करना, तो नाव को ले करके भ्रहमण करना ही उसका meaning है, अभी यहाँ पर under construction सारा चीज चल रहा है यह, तो यह सब चीजों को सब, देखें यहाँ पर, यह जो कॉलम है यह, इन कॉलमों पर असोक अस्तंब रखा जा रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर असोक अस्तंब लगा हुआ है, तो यह चीज है, अरे बहुत बड़ी मचली वहाँ पर अभी एक छलांग लगाई है, अगर, बहुत बड़ी-बड़ी मचलिया होंगी यहाँ पर, तो इसके बाद मैं प्लान बनाओंगा, गोरकनात मंदिर जानेगा, और गोरकनात मंदिर जा करके, वहाँ कभी मैं एक व्लोग तयार करूंगा, बहुत बाद बनाओंगा, वहाँ बड़ी मां एक वाँ पर, तो तो इसके बाद बनाओंगा, और लगईया है, तो इसके बाद़ी, वहाँ पर खवाँ पर प्लोगत, बाद़ाँ आनेगा पर टार कर मैंदम्दट अपर ग्ष झाल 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 यहां से इसका यह जो गेट है यह गेट है अभी बंद है आम लोगों के लिए प्रवेश वर्जित है आई थिंक जाने नहीं देंगे सब अभी बंद है यह तो वहां पर अंदर जाके मैं आप लोगों को दिखाता कि इतना अच्छा लगता है वहां पर जाते हैं तो दिस वाज अलबाट नौका विहार यानि की रामगर ताल जो पहले रामगर ताल के नाम से फेमस था क्या भाई थोड़ा तेज बोलने यार आई होब कि यह वीडियो आपको पसंद आई हो और अगर पसंद आई है तो जो नीचे का लाइक का बटन है उसके साथ रामगर ताल खेलिए या फिर नौका विहार खेलिए आपको मैंने सारा चीज दिखाई दिया है तो आशा करता हूं कि यह आया ही होगा वीडियो को लाइक कर दिजेगा अगर नय है तो सब्सक्राइब जरूर कर दिजेगा सब्सक्राइब करना ना भूली एकदम कमपलसरी है इसके बाद गुरकनात मंदिर जाएंगे वहां का सारा चीज एक्स्प्लोर कर वाएंगे आप लोगको और सारी चीजे का जो फेमस जो अंदर का जो फेमस पार्ट होगा सब सारा चीज दिखाऊंगा तो बने रहेगा चैनल के साथ झाल – का ले लेस्ट है?